हलो दोस्तों, आज की जो टॉपिक है वो राश्पती से संबंधित ही है, लेकिन राश्पती से संबंधित जो महतपूर तत्थ हैं, उन महतपूर तत्थियों से धे सारे प्रस्न बनते हैं, राश्पती से जुड़े हुए बेक्तियों से संबंधित महतपूर प्रस्न आज की टॉपी किये हैं ठीक है बाकी राश्पती के संदर में जो मैंने वीडियो बनाएं उसको आप जरूर देखिएगा ये राश्पती से संबंदित जुड़े हुए जो व्यक्ति हैं या जो भारत की नागरीक है उनसे संबंदित महत्पूर परस्न पूछे जाते हैं आए हम उसी पर चर्चा कर लेते हैं जी हैं बहुत ध्यान से सुनियेगा राश्पती से जुड़े वे महत्पूर टत्थ्थ्य महत्पूर टत्थ्य और इन तत्थ्यों को आपको ध्यान पूर्वर से सुनना है और समझना भी है खिंगे तो बहुत ध्यानपुरुवक सुनिए गाए और समझीए गाविद्रु यहां से प्रस्ण बन दें। राश्पती के संदर में पहला तथ्य आपको यह याद करना है कि अगर हम राश्पती के क्रम के बारे में बात करें तो राश्पती के क्रम या चुनाओं के आधार पे देखें तो चौदा चुनाओं हो चुके हैं और चौदा चुनाओं का मतलब कि राश्पती के क्रम में देखेंगे तो चौदा राश्पती अब तक बन चुके हैं यह आपको ध्यान में रखना है लेकिन अगर व्यक्ती के क्रम में देखें तो कुल राश्पती की संख्या लगभग सत्रह है के लिए अब आपके दिमाग में यह हो रहा होगा कि आखिर में यह तीन राश्पती आए कहां से तो देखिए इसमें जो तीन राश्पती है 14 पलस तीन हम उनको कारिवाहाक राश्पती की रूप में जानते हैं कारिवाहाक राश्पती और यह कारिवाहाक राश्पती कौन-कौन से है तो यह कारिवाहाक राश्पती की रूप में देखेंगे मेत्र तो नोट कर लिए जिएगा, पहला जो कारिवाहाक राश्पती बने, उनका नाम था बीवी गिरी, जी हाँ, बीवी गिरी ये पहले कारिवाहाक राश्पती बने, अगला कारिवाहाक राश्पती अगर आप देखेंगे, तो इसमें हिदाय तुला और नेक्ष्ट देखेंगे तो बीडी जत्ती बीडी जत्ती अगर बीडी जत्ती को देख लेंगे तो इस तरीके से ये तीन राजपती कारवाहाख हैं तो यहां पर देखेंगे इसमें 14 और पलस्ती कुन मिलाकर लगवक कितने हो जाते हैं तो 17 हो जाते हैं और एक चीछ थोड़ा से ध्यान रखेंगे कि ब्यक्ति के करम में अगर देखेंगे तो डाक्टर राजपरसाद दो बार बने थे हलागे योग कारवाहाख नहीं है लेकिन डाक्टर राजपरसाद दो बार बने थे ये भी आध्यान में रखेंगा तो डाक्टर राजपरसाद दो बार बने थे चुना तो जरूर दो बार हुआ था 14 बार चुना हो चुके हैं लेकिन डाक्टर राजपरसाद दो बार बने हैं इनका भी इनकी भी गिंती नहीं गिनी जाएगी लेकिन चुनाओं में इनकी गिंती गिनी जाएगी और पलस यह तीन कारवाहक राश्पती हुए है ठीक है अब बीवी गिरी को कारवाहक के रूप में यहाँ पर नहीं मानोगी बीवी गिरी राश्पती के रूप में भी है त मैने करेंगे क्योंकि भीबी गीरी राष्पती पर यहां तो बने हुए थे पहले कश राष्पती गए हाँ नहीं थे लेकिन चुकि वो दो बार चुने गए और बेकती एकी है तो वहां से हम क्या करेंगे एक माइनस कर देंगे तो इस तरीके से देखेंगे यहां डाक्टर राजिन पर साथ आ जाएंगे और बीबी गिरी माइनस हो जाएंगे तो संख्या कितनी बनी रहेंगे तीन ही बनी र तो बहुत सार्ट में हम लिखेंगे राश्ताइग करम जिनको आपको को ध्यान में रखना तो चोदार राश्पती कौन-कौन से हैं इस चीज़को अम इधर से देखते हैं यहां से राश्पती कौन-कौन थे मित्रे करम से यह जानना आपके लिए बहुत आवस्यक है देखिए पहले जो हमारे देश के राश्पती बने और डाक्टर राजन्त परसाद यह आपको याद होना चाहिए डाक्टर राजन्त परसाद बने डाक्टर राजन्त की परसाद चुनाओ की करम के में बात कर रहा उसको अभी फिर समझाओंगा डाक्टर राजंत पर साथ अगर देखेंगे फिर यहाँ पर डाक्टर सौरपल्ली राधा किरस्णन सौरपल्ली राधा किरस्णन इसके बाद देखेंगे डाक्टर जाकी हुसेन तो डाक्टर जाकी हुसेन भी बने हुए थे डाक्टर जाकिर हुसेन के बाद बीवी गिरी आएं तो आपको बीवी गिरी के बारे में भी पता होना चाहिए बीवी गिरी के बाद फकरू अली अहमद जी यां फकरू अली अहमद आपको इनको भी याद करना होगा अहमद और इसके बाद दखेंगे फकरु अलिय अहमद के बाद नीलम संजी रड़ी नीलम संजी रड़ी आप इनको भी जानिएगा एग्यानी जैल सिंग एग्यानी जैल सिंग और एग्यानी जैल सिंग के बाद जो अगला राश्पती बने उनका नाम था वेंकट रमन वेंकट रमन और वेंकट रमन के बाद जो बने उनका नाम था संकर देयाल सर्मा संकर देयाल सर्मा ठीक है? संकर देयाल सर्मा फिक के आर नरायन के आर नरायन के आर नरायनन इसके बाद देखेंगे जो नेष्ट बने और कौन बने बताएं पर्थम भिग्यानिक राश्पति डाक्टर APG अब्दुलकलाम तो अब्दुलकलाम डाक्टर APG अब्दुलकलाम फिर इसके बाद जो अगला राश्पति बने ओर कौन बने LPG अब्दुल कलाम के बाद आप देखेंगे परितिबापाटेग नोट करते जाएगा एक करम है और इसके बाद जो बने प्रडो मुखरजी और प्रडो मुखरजी के बाद देखेंगे तो रामनात कोविन अब यहाँ पर देख लेते हैं कुल कितने हो गए एक, दो, तीन, चार, पांक, छह, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, और चवदर संख्या कितनी हैं? चवदर तो चवदर राशपती बने यह आप थोड़ा से ध्यान में रखिएगा डाक्टर राजन परसा, डाक्टर सुर्पले और डाक्टर जाकिर हुसें, जो तीसरे नमबर के राशपती थे, बीवी गिरी, चौथे करम में राशपती थे, यह आप याद करेगा हैं, लेकिन यह राशपती, प्रॉपर राशपती के रूप में हैं, अगर कारवाहा के प्रॉपर यह राशपती के करम दिया हुआ है, इसको आपको याद करना होगा, अब दिखते हैं, अब यहाँ पर जो कारवाहा के राशपती को में आपको बता रहा हूँ, जैसे बीवी गिरी, बीवी की गिरी कब आये थे कारवाहा के रूप में, इसे में एड़ करिएगा समझने की कोसिस करिएगा आप, बीवी गिरी जो कारवाहा के राशपती की रूप में आये थे, और जाकिर हुसेन की मृत होने के उपरान, यानि कि बीवी गिरी जो बीवी गिरी आये थे, ये बीवी गिरी किसके अस्थान पर आये थे, जब जाकिर हुसेन की, डाक्टर जा सब्सक्राइब जो राश्पती आये थे भीवीगिर में भीवीडिकन के द्वारा के द्वारा वहरा है कि राश्पति से त्याग पत्र देने को परांता था यानि की जो बीवीगिरी थे और राश्पति पर बने हुए थे और राश्पति का चुनाओ समय कौssen बहुत अ उनके अस्थान पर हिदायत उला आये थे अगला है बीडी जत्ती बीडी जत्ती के बारे में सुनने जेमीन जो बीडी जत्ती थे यह बीडी जत्ती किसके अस्थान पर आये थे तो बीडी जत्ती यहाँ पर लिखा है फकरू अली आहमद तो फकरू अली आहमद अहमद की जब मिरित हो जाती है तो उनके अस्थान पर बेड़ी जत्ती आते हैं कारभाग की रूप में तो आपको ये पता हो जाना चाहिए कि अब तक भारत में जितने राश्पती हुए हैं उन में से कितने ऐसे राश्पती हुएं जिनके कारकाल की दोरान मिरित हो गई थी तो दो कौन-कौन डाक्टर जाकिर हुसेन और फक्रू अली आहमद और यहीं पर आपको यह भी पता होना चाहिए कि निमलिखित में से कौन कारवाहक राश्पती की रूपे में कार किये हुए थे तो वह दिविगरी हिदायतुला और बीडी जत्ती यह आपको पता होना चाहिए किलियर इतनी बाते आप समझ गया होंगे जहां तक मुझे उमीद है अब देखिए इसमें पूछा जाता है कि ऐसे कौन लोग हैं जो उप राश्पती के पत के रूप में कार कर चुके थ हैं अब उनको भी देख लीजिए पहली चीट डाक्टर सवर्पली यह उप राश्पती के पत पे थे बाद में राश्पती बने फिर उसके बाद हम देख लेते हैं इसमें आपका नाम डाक्टर सवर्पली राधा किरसनन का आता ही है इसके अलावा इमसमें वेंकट रमन सं अगया नरायन यह भी ऐसे वेक्टी है जहें जो उप राश्पती के पर कारे कर चुके में इतने प्रमुख वेक्ति का नाम आपको जरूर याद होना चाहिए यही राश्पति बनने सरे पहले बाद कारे की हुए थे इतने आपको जरूर याद होया है स्वर्पल्ली, वंकट रमन, संकर दिया सन्मा, और किया नरायन, यह ऐसे राश्पती हैं, जो राश्पती बनने से पहले, उप राश्पती के पतपर कार्य कर चुके हैं, यह इनकी यह क्या है, विसेस्ता है, किलियर, तो आपसे प्रस्टन कई तरीके से पूछ सकता है, आप देख रहे हैं, कारवाहब, मृत्व, ब्यक्ति की करम में, चुनाओ की करम में, उप राश्पती की करम में, और करम बधता की रूप में, आपको पता होना चाहिए, किलियर, यहां पर कुछ देख लेते हैं, जगे खाली है, यहां पर दिख रहा होगा आपको, अब यहां से कुछ सवाल और देख लेते हैं जैसे कुछ पाइंट और नोट कर सकते हैं अब ये नोट करिए चाहे आप इसको याद करिए बहुत ध्यान से सुनिएगा बहुत ध्यान से आपके एक्जाम में कभी-कभी ये पूछा जाता है कि देश का पर्थम कारवाहाक राश्पती कौन और पहला मुसलिम कारवाहक राश्पती कौन था तो पहला मुसलिम कारवाहक राश्पती हिदायत तुला थे के लिए पहला कार्वा बिवीगिरी पहला मुसलिम कार्वा तो हिदायत उल्ला ऐसे कौन राश्पती थे जिनकी दूसरी मदगर्णा में उनके विज़े घोसित हुई थी और सबसे कम मत से जितने वाले कौन थे तो बिवीगिरी थे इनकी दुबारा मत गर्णा हुई थी और सबसे कम वोट से जितने वाले भी बीबी गिरी थी ये भी आप याद करिएगा बीबी गिरी का दुबारा मत गर्णा हुआ था और सबसे कम वोट से जितने वाले थी आगे चलते हैं ऐसे कौन से राश्पती थी जो राश्पती बनने से पहले लोगसभा अध्यच थे तो नीलं संजी रेड़ी एक ऐसे बेखती थे जो राश्पती बनने से पहले लोगसभा के अध्यच थे नीर बिरोध रोज से चुने जाने वाले कों राजड़ा पती थे तो एग्यानी जेल सिंग भारत में सबसे ब्रिध राज़ाष्पति वंकट रमंद थे और ध्यान से सुनिएगा भारत में एक मात्र ऐसे राज़पती हैं जिनों ने अपने कारकाल के दोरान चार विर्थियों को पी-म के पत पर बैठते हुए देखा चार बार यानि कि इनके दोरान लोग सबा का भी घटन इतनी बार हुआ होगा ओ थे क्यार नरायन बंगाल से बनने वाले पर्थम राज़पती परवण मुखर जी थे उत्तर परदे से बनने वाले पर्थम राज़पती रामनात कोविन थे और फकरु अली अहमद राज़पती बनने से पूल केंदरी मंदरी थे और पर्थम बनने वाले बेग्यानिक राश्पती एपिजी अब्दुलकलाम है ठीक है कुछ कोशन आप बताईए कितने ऐसे मुस्लिम है कितने ऐसे मुस्लिम है जो राश्पती के पत्पेकार कर चुके हैं और ऐसे कितने दलित से तालूक रखने वाले हमारे भारत के नागरीख है जो राश्पति के पत्पेकर कर चुके हैं यह आपको कमेंट करके बताना होगा क्लियर तो ये राश्पती से संबंदित कुछ important जो बिसे स्थ हैं कारवाहा के रूप में, मृत के रूप में, पहले कारवाहा के रूप में, दृती मदगर्णा के रूप में, अध्यश के रूप में, ये आप से प्रस्न पूछे जाते हैं और पहला सिख राश्पती कौन थें, तो ग्यानी जैल सिंग, ये सिख राश्पती थें, ये आपको याद करना होगा, तो ये राश्पती से जुड़े हुए question है, तो मेरा comment में question करके बताया, ऐसे अब तक कितने राश्पती थें, जो मुसलिम थे, ऐसे कितने राश्पती बन जो दलीत है और एक आपको बताना है राश्टी अपार जब भी भारत में लागू हुआ तो उस समय भारत का राश्पती कौन था इसका भी आप जवाब देने का प्रयास करिएगा ठेके तो मैं समस्ताओं की राश्पती से संबंदित जितने परस्न महतपूर सिर्फ राश्प से संबंदित और राश्पती के नामों से संबंदित जो उन से जुड़े हुए विशिश्ताइं हैं उन से संबंदी जो प्रस्ण पूछे जाते हैं मैंने वो भी यहां पे चाच्चा कर दिया और मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और जो confusion की इस्तिती थी वो भी दूर भी हो गया होगा किलियर तो next time एक नए वीडियो के साथ हम फिर आपके सामने उपस्तित होंगे इसे के साथ मुझे इजाज़त देजिए जे भारत जे